हलो एंड नमस्कार कहानी एक छोटे से गांग के एक law student की है जो शहर में के अंदर LLP करने के लिए आता है और वहाँ पर जब वो LLP जॉइन करता है उसको पता चलता है कि कॉलेज में क्लासेज ही नहीं चल नहीं और वहाँ प्लासेज हो भी रही है तो इन रेगुलर्टी के साथ हो लिए जिसके कायन वो उस पॉंट जो से कुछ चीट को नहीं समझ पाता है और लोग को लोग को टू क्लियर कर लिया चलो पास आउट कर लिया लेकिद जब रेलेटीव है कोट के अंदर प्रैक्टिस करने आता है तो उसे बड़ा इंसल्ट फील गरना पड़ता है तो उसके जो कॉंसेंट है वो कहें तो अधूरे पड़े आप मैंसे किसी भी स्टुडेंट की हाला इस लवी की स्टुडेंट के तदा ना होगा इसी लिए लिंकिंग लोग भारत के बहतरी डिजिल प्लेट्फॉर्म अनकेड़ी के साथ में कर लेकर आ रहा है आपके लिए एक बहतरी ब्रॉट्ट को सेक्शन के फिर उपिर दे विफार करे मैं उतको हत्यार बना कर वेस करें दूकर नोयूउस कोई को अपने अपने लक्ष ने बलख कि एक कॉंसेट है मत्रे कर दो खाली शब्दों में मत कहो लिग ने अने कर दो एक दिन अपने नाम का भी शोर आएगा शोर मुले तो लाया हाएगा अला बोल कहते हैं ना इसको एक दिन अपने नाम का भी शोर आएगा रॉब का तो वक्त आता है और अपना जो है वो दौर आएगा ब्रम्हान के सबसे बड़े मोटिवेटे लौध खिष्टा ने रण भूमी के अंदर अजुन से कहा था कि अजुन जब सब कुछ फाइनल हो चुका है जब युद्वित का आगाज हो चुका है और अब तुम ये कह रहे हो कि में युद्व नहीं गड़ सकता है एक पैराग जब पूरा समंदर पैर कर पार कर ले और किनारे से पहले कुछ को रोग ले एक लड़ने वाला युद्वा रण भूमी के अंदर लिए तैयार है लेकिन रण भूमी में लड़ने से कुछ को रोग ले तो उससे युद्वा नहीं उसे कायर कहते है जीवन में आगे बढ़ने का सपना हमने देखा है और अपने जुनूर से पूरा भी इसे हमी करेंगे